आयोध्या के राम मंदिर में राम लला की प्रान प्रतिष्ठा का विधान पूरा हो गया है। श्री राम विग्रे के प्रथम दर्शन हो गये हैं। इससे पहले मंदर के गर ग्रह में मोदी पहुचे और उन्हें प्राण प्रतिष्ठा पूजा के लिए संकल्प लिया, फिर पूजा शुरू हुई, सुबह मंतरों चार के साथ राम लला को जगाया गया, इसके बाद वैदिक मंतरों के साथ मंगला चारन हुआ, दस बजे से श होगा, रिगवेद और शुक्ल यजुर्वेद की शाखाओं का होम और परायन होगा, इसके बाद श्राम को पूर्णा हूती होगी और देवताओं का विसर्जन किया जाएगा, इस महुतसब में होने वाली वैदिक क्रियाएं और शुप संसकार 16 तारिक से शुरू हो गए पहले दिन प्रैस्चित ओम यानि पवित्री करण की क्रिया होई, इसके बाद कलश पूजन और मोर्ती की शुभाय आत्रा होई, फिर मोर्ती का परिसर में प्रवेश हुआ, जल यात्रा और दियर्श पूजा होई और अधिवास हुए, मोर्ती की पवित्रता और शक्ती मचते हैं 16 जनवरी मंगलवार इस दिन प्राण प्रतिश्चा में पूजा करने वाले यजमान ने प्राश्चित किया और सर्यों नदी में स्नान किया ववित्री करण की क्रिया के बाद विश्णु पूजा के बाद प्राश्चित के तौर पर गोदान किया इसके बाद जहां म पूर्थी निर्मार हुआ उस जगह पर कर्मकुटी होम किया इस दिन वालमी की रामायन वे भुशंडी रामायन पाट की भी शुरुआत हुई